Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. तो चलिए आज बनाते हैं Farah khan जी का स्पेशल paneer tikka की recipe, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं। मुझे भी ये बहुत अच्छी लगी, बच्चे फटाफट चट कर गए और ऐसा हुआ कि मुझे दोबारा बनाना पड़ गया मेरे हस्बैंड के लिए। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम paneer ले लिया है। तो ये डेयरी वाला लीजिएगा, पैकेट वाला थोड़ा हार्ड रहता है, सॉफ्ट paneer लीजिएगा। उसको क्यूब्स में मैंने कट कर लिया मोटे मोटे टुकड़ों में। उसके बाद मैंने यहाँ पे 100 ग्राम के आसपास दही लिया है, जिसको अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च डाला है, एक छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने नमक डाला है, एक चौथाई छोटा चम्मच घर का बना हुआ Garam masala है, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे, Tandoori masala डाला है, थोड़ा सा Kasuri methi डाला है और एक छोटा चम्मच ही हमने Chat masala डाला है। साथ में हम एक छोटा चम्मच के आसपास नींबू का रस डाल देंगे और अदरक लहसुन का पेस्ट हम आधा से एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे। इन सबको हम मिला लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे paneer को डाल दिया है। तो मैंने हाथों से किया है क्योंकि paneer काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट थे। इसको अच्छे से डिप करके इसमें आधा घंटे के लिए आप रेस्ट पे छोड़ दें, जिससे फ्लेवर अंदर तक चला जाए। आधे घंटे के बाद मैंने यहाँ पे पैन लिया है, जिसके अंदर मैंने सरसों का तेल डाला है। वैसे तो अगर मैं paneer tikka या चिकन टिक्का बनाती तो उसमें सरसों का तेल मैं इसमें ही डालती हूँ दही के साथ में, और साथ में थोड़ा सा बेसन भी डाल सकते हैं जिससे बाइंडिंग अच्छी आती है, बट उन्होंने नहीं डाला था तो मैंने नहीं इसमें यूज़ किया है। आप चाहिए तो डाल सकते हैं। एक एक करके सभी टिक्का को हम इस तवे में डाल देंगे और उसके बाद आप इसको पलट लें। तो आप इसको पकाइएगा मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही, क्योंकि जितना टाइम इसको लगेगा पकने में उतना ही ये चिमड़ा होता है paneer. तो कोशिश करें ये जल्दी जल्दी पक जाए, बहुत ज़्यादा टाइम मत लीजिएगा। और इसको दोनों साइड से पलटते हुए जब पकाइएगा ना, सभी मसाले अपने अप, paneer के आसपास चिपकने लगेंगे और ये बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो जाएगा paneer tikka घर का। आप चाहिए तो इसको कोयले का धुआं भी दे सकते हैं इसी पैन में, जिससे स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा। मैंने कुछ सब्जियां भी इसी के साथ में पका लिया है गार्निशिंग के लिए। तो आज का हमारा paneer tikka रेडी है। बताइए।